नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ Uma Prabhakaran. Radio Khabar में आज पेश है एक दिलचस्प, हैरान कर देने वाली खोज। धरती से निकला 1200 साल पुराना महल, शान शौकत को देखकर खोजकर्ता भी हैरान रह गए। पुरातत्व विभाग के लोगों ने रेगिस्तान में दबे 1200 साल पुराने आलिशान महल की खोज की है। खोजकर्ताओं ने इस महल की शान को देखकर अपनी हैरानी जताई है। खास बात यह है कि महल के अंदर अंडरग्राउंड में कमरे भी बने हुए थे। यह महल इजराइल के दक्षिणी इलाके में बसे एक रेगिस्तान में मिला है। सोशल मीडिया पर इस महल की तस्वीरें आजकल बहुत वायरल हो रही हैं। इस आलिशान महल को देखकर नेगेव इलाके के लोगों के अनूठे रहन सहन, वहां के लोगों की जीवन शैली के बारे में कई जानकारियां सामने आई है। अधिकारियों ने बताया है कि बेडोइन शहर में यह खोज हुई है। यह महल आठवीं या नौवीं शताब्दी के हो सकते हैं। जमीन के अंदर मिले आलिशान महल के बीच में एक बड़ा सा आंगन भी था, जिसके चारों ओर लोगों के रहने के लिए अलग अलग कमरे बनाए गए थे। एक सेक्शन में संगमरमर का आलिशान दालान भी है। दीवारों के साथ पथरीली जमीन भी सुंदर सजावट से भरी हुई है। पुरातत्व विभाग के लोगों को कांच के बर्तनों के कई टुकड़े भी प्राप्त हुए हैं। हैरानी की बात यह है कि आंगन के नीचे खोजकर्ताओं को पत्थर से बने भूमिगत कमरे भी मिले। उन लोगों का मानना है कि रेगिस्तान में होने के बावजूद भी यहाँ ठंडक रहती होगी। इस जगह का इस्तेमाल सामान स्टोर करने के लिए किया जाता होगा। जमीन के अंदर बने कमरों को देखकर ऐसा लगता है कि काफी सावधानी से बनाई गई है और काफी मजबूती से भी बनाई गई है, जिससे जमीन के अंदर ही एक कमरे से दूसरे कमरे में जाया जा सकता है। इन कमरों का मुंह एक कुंड के पास खुलता है, जहां ठंडे ठंडे पानी पीने की व्यवस्था है। पुरातत्व विभाग के लोगों का कहना है कि इस आलिशान महल और यूनिक अंडरग्राउंड के कमरों को देखकर ऐसा लगता है कि इसके मालिक बहुत ही संपन्न होंगे। एक और खास बात है, यह महल उसी काल के एक मस्जिद के पास मिली है। मस्जिद को जून महीने में इजराइल के पुरातत्व विभाग ने खोज निकाला था। तो अब अनुमति दें Uma Prabhakaran को, फिर मिलूंगी इसी तरह नई नई खोज, नई नई खबर के साथ। तब तक सुनते रहें Radio Hindustan. दोस्तों, जाते जाते इतना अवश्य कहूंगी, पानी बचाएं, पानी बचाना सिखाएं, पेड़ लगाएं, पेड़ लगाना भी सिखाएं। नमस्कार।